नमस्ते फ्रेंड, मैं Savita Agarwal cooking with Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी को Gehu को किस तरह छान कर साफ़ करते हैं यह बताने वाली हूँ। तो आइए देखते हैं Gehu को छान कर साफ़ करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता यह देखते हैं। Gehu को छान कर साफ़ करने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। आवश्यकता अनुसार इस तरह के Gehu ले लीजिए। तो आइए देखते हैं लिए हुए Gehu को छान कर किस तरह साफ़ करते हैं यह देखते हैं। सबसे पहले Gehu ले लीजिए। तो आइए सबसे पहले लिए हुए Gehu को छलनी में डालकर छान लेते हैं। अब इस तरह के Gehu लेकर इस लिए हुए Gehu को छानने के लिए एक प्लेट पर इस तरह की छलनी रख दीजिए। अब एक प्लेट पर रखे हुए इस छलनी में थोड़े थोड़े Gehu डालकर इस तरह छान लीजिए। अगर आपने मेरे Cooking With Savita इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो देखिए, लिए हुए सभी Gehu को छलनी में थोड़े थोड़े डालकर इस तरह छान लीजिए। सभी लिए हुए Gehu को छलनी में डालकर इस तरह छान लिया है। तो आइए अब इस तरह छलनी में छाने हुए Gehu में से कंकर निकालकर Gehu को अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। छलनी में छाने हुए Gehu को साफ़ करने के लिए सबसे पहले एक थाली ले लीजिए। अब लिए हुए थाली में छाने हुए Gehu को डालकर इस तरह Gehu को अच्छे से चूक कर साफ़ कर लीजिए। Gehu को छलनी में डालकर छान कर Gehu में से कंकर निकालकर साफ़ करने के इस तरीके के वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। तो देखिए, इस तरह Gehu में से कंकर और इस तरह के सातु को निकाल कर अलग कर दीजिए। तो देखिए, इस तरह लिए हुए सभी Gehu को छलनी में डालकर छान कर Gehu में के कंकर और सातु को निकाल कर Gehu अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। Gehu को छलनी में डालकर छान कर छाने हुए Gehu में से कंकर और सातु निकाल कर साफ़ करने के इस तरीके के वीडियो को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और इस तरीके के बारे में अपना अनुभव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए और मेरी दूसरी रेसिपी के वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। Gehu को छलनी में डालकर छान कर छाने हुए Gehu में से कंकर और सातु निकाल कर साफ़ करने के इस तरीके के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.